नमस्कार, मेरा नाम है दीपक निगम और आप देख रहे हैं Balaji Homes Enterprises. आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं गाजियाबाद विकास प्राधिकरण से अप्रूव्ड 107 गज में बना हुआ तीन मंजिल जड़ से मकान। ये मकान आपको पार्क फेस मिलेगा। ये आसपास की पूरी लोकेशन है, पूरी बसावट यहाँ पर हो चुकी है। आपको यहाँ गेट, गार्ड, पार्क, सीवर, पानी की सप्लाई सभी सुविधाएँ यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। अगर रास्ते की बात करूँ तो आपको यहाँ पर 30 और 40 फीट चौड़े रोड मिल जाएंगे। ये प्रॉपर्टी गाजियाबाद विकास प्राधिकरण से अप्रूव्ड है, तो आपका यहाँ सरकारी बैंक से लोन भी हो जाएगा। ये जो पार्क है ये आपके मकान के जस्ट सामने आपको मिलेगा। ये आपकी पार्किंग का स्पेस रहेगा, एक्स्ट्रा पार्किंग आपको पार्क के किनारे मिलेगी। ये देखिए ग्राउंड फ्लोर बना हुआ है, फर्स्ट फ्लोर बना हुआ है और सेकंड फ्लोर बना हुआ है। यदि आप दो लोग तीन लोग मिलकर इस प्रॉपर्टी को लेना चाहते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, यहाँ फ्लोर वाइज रजिस्ट्री हो जाएगी। मैं आपका एक फ्लोर दिखाऊंगा कैसा बना हुआ है। यदि आप इस प्रॉपर्टी को ख़रीद कर रेंटेड इनकम चाहते हैं तो आपका एक फ्लोर लगभग सात से आठ हज़ार प्रति महीने पर किराए पर चला जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसका फर्स्ट फ्लोर है, यहाँ से एंट्रेंस रहेगा और इसका जो फर्श है इस पर टाइल्स लगे हुए हैं। ये बाहर की ओर आपकी बालकनी रहेगी जो कि पार्क फेस है। सेमी मॉडुलर आपको इसमें किचन मिलेगा और टू बी एच के ये पीछे की ओर बना हुआ है। इसके सभी फ्लोर ऐसे ही बने हुए हैं, ग्राउंड भी इसी तरह का बना हुआ है और इसका फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर भी इसी तरह का बना हुआ आपको मिलेगा। ये आपकी किचन रहेगी जो कि सेमी मॉडुलर है। अगर आप इस पूरी बिल्डिंग को ख़रीदना चाहते हैं तो आपको सरकारी बैंक से लोन मिल जाएगा, आप इस पूरी प्रॉपर्टी को ख़रीद सकते हैं। इसकी कीमत जानने के लिए आप हमारा डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, वहां आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। हमारे कई दर्शक ऐसे हैं जो ये कहते थे, सर अगर कोई मकान हो जिसमें हम दो भाई रह लें तो ऐसी प्रॉपर्टी आप बताइए। तो इसमें अगर आपके दो परिवार हैं, तीन परिवार हैं, तो आप इसमें सेपरेट सेपरेट पोर्शन में रह सकते हैं। ये आपका मास्टर बेडरूम रहेगा, इसमें ये आपको अटैच बाथरूम मिलेगा। बिल्डिंग में सारा काम आपको कंप्लीट होकर के मिलेगा, अभी कुछ काम इसमें पेंडिंग बचा हुआ है। ये आपका वेंटिलेशन के लिए जाल रहेगा। ये जो प्रॉपर्टी है इसके सामने का जो रास्ता है वो नौ मीटर रोड है जो तीस फीट चौड़ा होता है। इसी तरह की एक प्रॉपर्टी और है, उसका भी वीडियो मैं जल्द आप लोगों तक पहुंचाऊंगा। उसके आगे का जो रोड है वो चालीस फीट चौड़ा रोड है, सेम ऐसा ही बना हुआ है। उसका नक्शा थोड़ा अलग है, उसके बारे में भी आपको जानकारी दूंगा। ये आपका दूसरा बेडरूम रहेगा, वेंटिलेशन के लिए इसमें विंडो लगा हुआ है। इसमें ये अलमारी बनी हुई है।
यदि आपने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। ये देखिए आपका पूरा लिविंग और डाइनिंग एरिया रहेगा जो काफ़ी अच्छे स्पेस में आपको मिलता है। इस प्रॉपर्टी का जो साइज़ है वो 90 मीटर होता है और अगर गज में बात करूं तो लगभग 107 गज ये प्रॉपर्टी होती है। जीने पर ग्रेनाइट पत्थर लगा हुआ है। ये आपकी बालकनी रहेगी। इसमें टाइल्स से पूरा कवर किया गया है इसे और सामने की ओर आपका पार्क व्यू रहेगा। ये पार्क फेस प्रॉपर्टी है। हमारे बहुत सारे दर्शक ऐसे थे, सर कोई हमें प्रॉपर्टी बताइए जो पार्क फेस हो, चौड़े रोड पर हो, तो ये प्रॉपर्टी बहुत ही शानदार रहेगी। पार्किंग की यहाँ कभी भी आपको समस्या नहीं आएगी। ये देखिए गाड़ियाँ सभी खड़ी हुई हैं। ये आपका जीना रहेगा। जीने पर देखिए ग्रेनाइट पत्थर लगा हुआ है। इस पर अभी ग्रिल नहीं लगी है। एसएस की ग्रिल आपको इस पर लगा करके देंगे। यदि आप दो भाई हैं या तीन भाई हैं तो आप इसमें पूरी बिल्डिंग को ले सकते हैं और अपना अलग-अलग सेपरेट पोर्शन में रह सकते हैं। यदि आप रेंटेड इनकम चाहते हैं तो लगभग आपको पूरी बिल्डिंग से चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये प्रति महीने किराया यहाँ से मिल जाएगा। ये देखिए इसकी छत है। छत खाली होती है और जीडीए का नॉर्म्स होता है कि आप जी प्लस टू पर ही कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। ऊपर आप यहाँ पर गार्डन टाइप का बना सकते हैं, अपने झूले वगैरह हैं वो रख सकते हैं। ये पूरा जो है पार्क रहेगा, पार्क का पूरा व्यू है ये। इससे जुड़ी समस्त जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप हमारा डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। ये देखिए रास्ता जो है वो 30 फीट चौड़ा आपको मिलेगा। आसपास पूरी बसावट है यहाँ पर। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कुछ और नया लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।